जय यीशु। प्रभु यीशु मसीह के मधुर और जलाली नाम में हम आपका यीशु दरबार आराधना में स्वागत करते हैं और आज की आराधना आपके लिए अनुग्रह का कारण ठहरेगी। जय यीशु।
जय यीशु। हम लोग यूहन्ना नौ और उसका तेरह से देखेंगे। लोग उसे जो पहले अंधा था फरीसियों के पास ले गए। जिस दिन यीशु ने मिट्टी सान कर उसकी आँखें खोली थी, वो सब्त का दिन था। फिर फरीसियों ने उससे पूछा कि उसकी आँखें किस रीति से खुल गईं। उसने उनसे कहा, उसने मेरी आँखों पर मिट्टी लगाई और मैंने धो लिया और अब देखता हूँ। इस पर कुछ फरीसी कहने लगे, ये मनुष्य परमेश्वर की ओर से नहीं, क्योंकि वो सब्त का दिन नहीं मानता। प्रभु यीशु के लिए कहा। दूसरों ने कहा, पापी मनुष्य ऐसे चिन्ह कैसे दिखा सकता? अत उनमें फूट पड़ गई। उन्होंने उस अंधे से फिर कहा, उसने तेरी आँखें खोली हैं, तू उसके विषय में क्या कहता? उसने कहा, वो भविष्यवक्ता है। परंतु यहूदियों को विश्वास ना हुआ कि वो अंधा था और अब देखता है। जब तक उन्होंने उसके जिसकी आँखें खुल गई थी, उसके माता पिता को बुलाकर उनसे ना पूछा, क्या ये तुम्हारा पुत्र है जिसे तुम कहते हो कि अंधा जन्मा था? फिर अब वो कैसे देखता? उसके माता पिता ने उत्तर दिया, हम तो जानते हैं कि ये हमारा पुत्र है और अंधा जन्मा था, परंतु हम ये नहीं जानते कि अब कैसे देखता है। ये सयाना है, उसी से पूछ लो, वो अपने विषय में आप कह देगा। ये बातें उसके माता पिता ने इसलिए कही क्योंकि वे यहूदियों से डरते थे, क्योंकि यहूदी एक मत हो चुके थे कि यदि कोई कहे कि वो मसीह है तो आराधनालय से निकाला जाए। इसी कारण उसके माता पिता ने कहा, वो सयाना है, उसी से पूछ लो। जैसा कि ये अंधा भिखारी व्यक्ति, प्रभु यीशु कौन है, इसकी समझ सीमित थी। उसने प्रभु यीशु के विषय में कुछ नहीं सुना था। केवल वो ये जानता था कि वो एक व्यक्ति है। लेकिन यीशु की ये बात सुनकर जब वो अंधा भिखारी प्रभु यीशु के पास आता है, प्रभु यीशु उससे केवल ये कहता है कि जाकर धो ले। उसने मन में कुछ नहीं सोचा कि प्रभु यीशु ने, मैं तो आया था चंगाई के लिए, उसने केवल इतना ही कहा कि जा, जा शीलो के कुंड में धो ले। शीलो का अर्थ है भेजा हुआ। हर एक आदमी के हाथ की बात नहीं है कि हर आदमी कह दे कि जा वहाँ धो ले तो तेरी आँखें खुल जाएँगी। क्या किसी में इतनी सामर्थ्य है? क्योंकि आदमी तो पापी है और हर एक आदमी मरा और मरने के बाद वो ऊपर से जीवित नहीं लौट पाया। क्यों? क्योंकि उनके पाप ने उनको हमेशा के लिए मार दिया। उनको जीवन प्राप्त नहीं हुआ, अनंत जीवन। ये अनंत जीवन वो है जो हमारा सच्चा परमेश्वर, इस संसार का मालिक परमेश्वर एक है, जो वो ही दे सकता और कोई नहीं, क्योंकि जीवित है। और मरने के बाद वो इस ज़मीन पर चलता फिरता रहा, लौट कर भी आया और अपने चेलों के साथ खाना भी खाया, लोगों को चंगाई भी दी। वो मरने के बाद वो कहाँ कहाँ गया? पृथ्वी की निचली जगहों में भी गया, जहाँ आत्माएँ कैद कर रखी थी शैतान ने। उस अंधे भिखारी ने प्रभु की आज्ञा का पालन किया। उस अंधे भिखारी को प्रभु यीशु के कहने के ढंग में कि जा धो ले, एक बात उसके मन को छू गई। ये बात उसके हृदय को उसने छू लिया और उसने कहा, मन में ठान लिया कि मैं अवश्य जाऊँगा। और वो जाके अपनी आँखों को धोया। जैसे ही उसने धोया, वो देखता हुआ लौट आया। सोचिए कि एक अंधा व्यक्ति जिसने जीवित परमेश्वर पर विश्वास किया।
उसने कोई विरोध नहीं किया कि प्रभु यीशु तू मुझे क्यों नहीं छू रहा है या क्यों नहीं कह रहा है कि जा तेरी आँखें खुल जा। नहीं, यहाँ एक ऐसा आदमी है जिसने अपने जीवन में कभी नहीं देखा, कभी उसे रंगों के विषय में नहीं पता था, कभी उसने सूरज की रोशनी को नहीं देखा था, कभी एक इंसान के चेहरे को नहीं देखा था। उसने सृष्टिकर्ता जीवित परमेश्वर की सृष्टि को अपनी आँखों से देखा। कितना प्रसन्न हुआ, कितना खुश हुआ, और उसको जो खुशी मिली वो वही जानता है। आज क्या हम विश्वास करते हैं प्रभु यीशु पर? उस अंधे व्यक्ति ने विश्वास किया। विश्वास, केवल विश्वास, और विश्वास से हर एक काम संभव है। जिस दिन यीशु ने उसकी मिट्टी सान कर लगाई, उसको जीवन दान मिल गया। एक अंधा व्यक्ति अपने जीवन को कैसे व्यतीत कर सकता बिना देखे आँखों के? और ये सब का दिन था जिसमें प्रभु यीशु ने ये चंगाई उस व्यक्ति को दी। सब का दिन बहुत पवित्र माना जाता है। जैसा कि फरीसी लोग, यहूदी लोग जो बड़े धर्म के ठेकेदार हैं, जो अपने आप को बहुत धर्मी बताते हैं, अपने मन को झांक के देखें कि वो कितने बड़े पापी हैं। सबका दिन मूसा ने ये आज्ञा दी थी कि उस दिन कोई भी कैसा भी काम ना किया जाए। लेकिन आगे हम देखते हैं कि ये समस्या सबके दिन की प्रभु यीशु के प्रति साजिश बनती जा रही थी। वो भिखारी की जब आँखें खुली तो अपने घर को चला गया। जैसे ही वो अपने गली में घुसा, लोगों ने देखा और ताजुब किया कि ये व्यक्ति वही है जो इतनी तेजी से जिसकी आँखें खुली हैं चलता चला जा रहा। कुछ ने कहा ये वही व्यक्ति है, लेकिन उस अंधे भिखारी के जो वो धीमे धीमे टटोल के चलता था, ये वो नहीं दिखता। सब लोग ताजुब करने लगे कि उसका जैसा लगता तो है, लेकिन ये संभल संभल कर नहीं चल रहा। कुछ ने कहा, उसके जानने वाले लोगों ने कहा, बहस करने लगे, कितनों ने कहा ये वही है, औरों ने कहा नहीं, परंतु उसके समान है।
जब इस अंधे व्यक्ति ने सुना तो कहा, मैं वही व्यक्ति हूँ। केवल उसने विश्वास किया और विश्वास के साथ प्रभु की गवाही भी लोगों के सामने देता है। डरा नहीं वो। उसके माता पिता को हम आगे देखेंगे, डर तो गए, लेकिन उसने बड़े विश्वास के साथ कहा कि हाँ, मैं वही व्यक्ति हूँ जो अब देखता हूँ। यहूदी उससे पूछने लगे कि तेरी आँखें कैसे खुली, तू क्यों कर देखता? उसने बताया, एक यीशु नामक व्यक्ति ने मिट्टी सानी और मेरी आँखों पर लगा दी और मेरी आँखें खुल गई और मैं देखने लगा। लेकिन ये स्पष्ट था कि अधिकारियों को पता था कि ये अंधा आदमी किस व्यक्ति से मिला। उन्होंने प्रभु यीशु के विषय में जान रखा था, उन्होंने चर्चाएँ तो सुनी थी, लेकिन इस पर ये फरीसी लोग कहने लगे, ये मनुष्य परमेश्वर की ओर से नहीं है। आपस में ये लोग बहस करने लगे कि पापी मनुष्य कैसे ये चंगाई कर सकता। लेकिन प्रभु यीशु को ये कहने में उसने कुछ नहीं कहा। इसलिए लोग कहते हैं ना कि व्यवस्था बनी है, मूसा की व्यवस्था, धर्म के ठेकेदार बड़ा ऑर्डर करते हैं, पंचायतें गाँव में बनाई जाती हैं और हुक्म दे देते हैं, इसको इतना मारा जाए, इतना कोड़े, इसको ये सजा, उसको वो सजा। वो व्यक्ति अपने आप को झांक के नहीं देखता कि तू कितना पापी है, तूने अपने जीवन में कितने पाप किए, क्या तू शुद्ध है, क्या तू पवित्र है, क्या तू परमेश्वर के समान है? नहीं, तुझे तो एक भी हुक्म की कहने की जरूरत नहीं है। लेकिन आदमी अपने आप को सोचता है कि मैं बहुत बड़ा धर्म का ठेकेदार हूँ और मुझे ये आज्ञा परमिशन सोचता है कि मैं दूसरे को ये दंड दे सकता हूँ, दूसरे को ये दंड दिलवा सकता हूँ। जैसा कि एक व्यभिचार में स्त्री पकड़ी गई थी और धर्म के ठेकेदार और उसके साथ अंधे व्यक्ति भीड़ इकट्ठी करके आ गए और प्रभु यीशु के पास उसको लाए और कहा कि प्रभु यीशु ये व्यभिचार करते हुए पकड़ी गई।
प्रभु यीशु संसार का सर्वव्यापी, जिसकी दृष्टि हर एक मनुष्य पर लगी रहती है, जो हमारे मन की बात को प्रभु यीशु जानता है कि हम मन में क्या सोच रहे हैं और हमने अपने जीवन में कितने पाप किए हैं, ये भी प्रभु यीशु जानता है। लेकिन इंसान बड़ा अंधा है। बहुत अफसोस है कि खुद इंसान पापी होने के बावजूद दूसरे पर उंगली उठाता है। ये झूठा व्यक्ति जो झूठ की दौड़ दौड़ रहा है, पाप की दौड़ दौड़ रहा है और इस संसार की दौड़ जिसमें झूठ ही झूठ भरा है उसमें दौड़ रहा है, अपने जीवन को नष्ट कर रहा है। लेकिन इस अंधे व्यक्ति ने प्रभु यीशु पर विश्वास किया और सबके सामने गवाही दी। आज हमारा भी यही कर्तव्य है कि हमें प्रभु यीशु की गवाही देना है कि उसने हमारे जीवन में कितने बड़े-बड़े चमत्कार किए। जब वो प्रभु यीशु के पास लाए कि इस स्त्री को व्यवस्था में लिखा है कि पत्थर मार के इसको ऐसा किया जाए, जो दंड उसको दिलवाना चाहते थे कड़ी से कड़ी, लेकिन वो नहीं दिलवा पाए। क्यों? क्योंकि प्रभु यीशु वहाँ उपस्थित था। प्रभु यीशु ने हर एक मन को जांचा। पवित्र आत्मा ने उनको बताया उन आदमियों को कि देख, तूने इस दिन ये गंदा काम किया था, तूने इस घंटे ये व्यभिचार किया था, तूने इस घंटे चोरी की थी, तूने इस घंटे हत्या, हत्या की थी। लेकिन प्रभु ने कहा कोई भी इस स्त्री को दंड नहीं दे सकता। पहला पत्थर वही मारेगा जिसने अपने जीवन में कोई पाप ना किया। यदि आज हर एक आदमी इस बात को समझ जाए तो इस भारत में आपस में एक दूसरे के साथ प्रेम ही प्रेम दर्शाया जाएगा। कोई लड़ाई झगड़ा नहीं, कोई किसी को सताएगा नहीं, कोई जात पात का भेद नहीं करेगा, कोई चोरी नहीं करेगा, आपस में मेल से रहेगा। इन यहूदी लोगों ने कहा कि सब्त के दिन की विधि को ये तोड़ता है प्रभु यीशु, परंतु परमेश्वर को अपना पिता कहकर अपने आप को परमेश्वर के तुल्य भी ठहराता है, क्योंकि वो अंधे थे, प्रभु यीशु पर विश्वास नहीं करते थे। फिलिप्पी दो और छह में लिखा है, परमेश्वर के तुल्य भी ठहराता है। ये तो सच्चाई है कि वो परमेश्वर के तुल्य है, और जिसने अपने आप को शून्य कर दिया, इसने अपने विरोध में कितनी बातें सही। फिलिप्पी यानी परमेश्वर का वचन दो और छह कहता है, जिसने परमेश्वर के स्वरूप में होकर भी, यानी यीशु मसीह ने परमेश्वर के तुल्य होने को अपने वश में रखने की वस्तु न समझा, वरन अपने आप को ऐसा शून्य कर दिया कि दास का स्वरूप धारण कर लिया और मनुष्य की समानता में हो गया और मनुष्य के रूप में अपने को दीन किया और यहाँ तक कि उसने सब हमारे पापों को अपने ऊपर ले लिया। पाप तो आदमी ने किए, पाप परमेश्वर प्रभु यीशु ने नहीं किया। लेकिन आदमी की आँखें क्यों नहीं खुलती? इस क्रूस पर प्रभु ने अपने आप को दिया, अपनी इच्छा से। क्यों दिया अपनी इच्छा से? क्योंकि प्रभु यीशु आप सबको, इस दुनिया के हर एक व्यक्ति को प्यार करता है, ताकि उनका उद्धार हो, ताकि वो बचाए जाएं, उनको अनंत जीवन प्राप्त हो और स्वर्ग में प्रभु यीशु के साथ रहें। उसका ये था कहने का मतलब। हमारा प्रभु यीशु कहता है यूहन्ना सात इक्कीस और तेईस, यीशु ने उनको उत्तर दिया, मैंने एक काम किया। कौन सा काम? वो भी सब के दिन, और तुम सब आश्चर्य करते हो। यहूदियों से कहा, क्यों चकित होते हो? आगे उनको समझाया, हे यहूदी, हे अंधे लोगों, सब के दिन तुम खतना करते हो। याद दिलाया, लेकिन ये अंधे व्यक्ति यहूदी प्रभु यीशु पे आरोप ही लगाते जा रहे थे। तुम मनुष्य का खतना करते हो, जब सब के दिन का मनुष्य का खतना किया जाता ताकि मूसा की व्यवस्था और मूसा की आज्ञा ना जाए, यानी खत्म ना हो। इन अंधे व्यक्तियों से पूछो, यहूदियों से, कि सब के दिन को पवित्र मानते हो, लेकिन मनुष्य का खतना करते हो। अरे अपने मन का खतना करो, अपने मन को बदलो, प्रभु यीशु पे विश्वास करो। नहीं, प्रभु कहता है कि तुम मुझ पर क्रोध क्यों करते हो? इसलिए कि मैंने सब के दिन एक मनुष्य को पूरी रीति से चंगा किया। ये बातें सुनकर यहूदियों ने सच्चाई की रोशनी यानी प्रभु यीशु, यहूदी लोगों ने यीशु को चुनौती दी। प्रभु यीशु ने कहा, कि तुम अंधे हो, आँखें होते हुए भी नहीं दिखाई देता। और वास्तव में इंसान अंधा क्यों नहीं सच्चाई के मार्ग पर चलना चाहता? क्यों नहीं सत्य अपने मुँह से बोलना चाहता? ज़्यादा दिन तक ये झूठ नहीं चल सकता। ये झूठ इंसान को बर्बाद कर देता है। ये झूठ, ये पाप मनुष्य के जीवन को नष्ट कर देता है। जीवन को बचाना है या अपने मन की इच्छा को इस अंधकार के द्वारा पूरा करना है, इंसान नहीं सोचता। यूहन्ना आठ पच्चीस में वो लोग कहते हैं यहूदी कि तू कौन है जो ये चमत्कार भी दिखाता है और सब्त के दिन को ये काम करता है, जबकि इंसान को कोई काम करने की इजाज़त नहीं होती है। प्रभु यीशु ने कहा, मैं वही हूँ जो प्रारंभ से तुमसे कहता है। आदि और अंत प्रभु यीशु है, ओमेगा अल्फा यीशु है, जीवित प्रभु है, संसार की ज्योति है, भेड़ों का द्वार प्रभु यीशु है, मार्ग सत्य और जीवन मैं ही हूँ, प्रभु यीशु ने कहा। लेकिन इंसान इस सच्चाई को नहीं जानना चाहता। प्रभु यीशु ने कहा, तुम नीचे के हो, यानी इस जमीन के, और मैं ऊपर का। तुम संसार के हो, मैं संसार का नहीं। प्रभु इस जमीन पर इसलिए आया कि वो हम सबको ये उपदेश, ये सच्चाई, चंगाई, सत्य प्रभु यीशु के विषय में, परमेश्वर के विषय में जान सको। अपने वचन को, सच्चाई का वचन इस अंधी जनता के पास पहुंचा दे। लेकिन इन अंधों ने प्रभु यीशु की शिक्षा पर विश्वास नहीं किया, उनका जीवन नष्ट हो गया। और जिन्होंने विश्वास किया वो बचाए गए। प्रभु उनसे कहता है कि जिसे तुम मारने की कोशिश कर रहे हो, जब सब के दिन ये विधि को प्रभु यीशु तोड़ता था, चंगाई देता था, तो ये मारने के प्रयत्न और अधिक करते गए। प्रभु यीशु ने उनसे कहा, तुम जिसे तुम मारने की कोशिश कर रहे हो, प्रभु यीशु ने उसके मन की बात को समझा। कैसे समझ लिया बिना बताए? क्योंकि वो एक ही परमेश्वर संसार का सृष्टि करता है और जिसे तुम ऊंचे पर उठाओगे, प्रभु यीशु ने अपनी मृत्यु के विषय में भी बता दिया, ऊंचे पर उठाओगे यानी इस क्रूस पर चढ़ाओगे। अपनी इच्छा से प्रभु यीशु ने जान दी, इन लोगों ने नहीं। जब मनुष्य का पुत्र ऊंचे पर चढ़ाया जाए ताकि जो कोई उस पर विश्वास लाए वो अनंत जीवन पाए। ये इसलिए हुआ। यूहन्ना बारह बत्तीस में लिखा, और मैं यदि पृथ्वी पर से ऊंचे पर चढ़ाया जाऊंगा तो सबको अपने पास खींचूंगा। सबको अपने पास खींचूंगा यानी हम सबको वो अपने साथ स्वर्ग में रखना चाहता है। उसके पिता के घर में बहुत से घर हैं, लेकिन इंसान वहां नहीं, दूसरी जगह अपने जीवन को नष्ट करने के लिए वहां रहना मांगता। वही जो स्वर्ग में जाऊंगा, यानी अपने स्वर्ग रोहण की भी बात प्रभु यीशु ने उन यहूदियों को बता दी। प्रभु यीशु ने कहा, मैं जाता हूँ, तुम मुझे ढूंढोगे और तुम पाप में मरोगे, तुम मेरे पास नहीं आ सकते। ये पहले से ही बता दिया था कि इंसान वास्तव में पाप में मर रहा है। एक के बाद एक पाप, झूठा आरोप, हत्या, चोरी, बेईमानी, क्या नहीं कर रहा है, लालच, बहु बेटियों की इज्जत लूटना, क्या इस संसार में हो रहा है। यदि प्रभु यीशु की ज्योति के विषय में जानते, यदि प्रभु यीशु की सच्चाई के विषय में जानते, तो ये हमारे देश में शांति हमेशा बनी रहती। और ये देश संसार में रहने वाले हर एक आदमी, हर एक इंसान परमेश्वर के वचन पे सब विश्वास करें तो हर देश में शांति स्थापित हो सकती है। ये यहूदी ने उनके माता-पिता को बुलाया और उसके माता-पिता देश के सबसे शक्तिशाली लोगों के सामने आए और उनको पेश किया गया। सभा ने उनसे तीन प्रश्न पूछे थे। कहा, क्या ये तुम्हारा पुत्र है? उन्होंने कहा, हाँ, ये हमारा पुत्र है। दूसरा प्रश्न पूछा, क्या ये अंधा जन्मा था?
उन्होंने कहा कि हाँ, ये अंधा जन्मा था, हम जानते हैं। तीसरा प्रश्न था कि अब वो क्यों कर देखता है? माता पिता डर गए। डरना नहीं चाहिए, क्योंकि इन्होंने दो प्रश्न का उत्तर दिया और तीसरे का उत्तर नहीं दे पाया, क्योंकि वहां पर पहले से ये बोल दिया गया था कि यदि कोई कहे प्रभु यीशु को कि वो मसीह है तो उसे आराधनालय से निकाल दिया जाएगा, क्योंकि वे मूसा के अनुयायी थे। और उसने उन्हें याद दिलाया कि पवित्र शास्त्र बताता है कि परमेश्वर पापियों की नहीं सुनता। ये यहूदी भी पापी थे, इनकी क्या प्रार्थना सुनी जाती, क्योंकि वो मूसा के अनुयायी थे। और भजन संहिता चौंतीस और उसका पंद्रह में लिखा है, यहोवा की आंखें धर्मियों पर लगी रहती है, उसके कान भी उनकी दुहाई की ओर लगे रहते हैं। इसका साहस देखें इस अंधे व्यक्ति का, वो अपने डरवैयों की, हमारा परमेश्वर डरवैयों की इच्छा पूरी करता, उनकी दुहाई सुनकर उनका उद्धार करता है। परमेश्वर का वचन हमें ये सिखाता है, आज हमें वो साहस देता है, वो हिम्मत देता है कि जिस प्रकार ये अंधा व्यक्ति को यहूदी विरोधी लोग सता रहे थे, उसका विश्वास और दृढ़ होता गया। परेशानी आती है, लेकिन उससे डरना नहीं चाहिए। इन अंधों का विनाश, नष्ट होना वो खुद जानते हैं कि कैसे होगा। हर आदमी कैसे कह सकता, उन्हें स्वर्ग के विषय में पता ही नहीं है कि स्वर्ग है क्या। और मरने के बाद ये जो अमीर आदमी था, उसके पांच भाई थे, मरने के बाद उसने हकीकत ऊपर जाके देखी। उसने प्रभु यीशु को अपने जीवन में महत्व नहीं दिया, उसने धन को अपने जीवन में महत्व दिया, अपने घमंड को, अपने झूठ को उसने साहस दिया। यदि वो इस गरीब आदमी की सहायता करता तो स्वर्ग में जरूर जाता। उसने इस चीज को महसूस किया और उसने उस लाजर व्यक्ति और किसी अन्य व्यक्तियों के लिए भी कहा, इसको नीचे भेज दे क्योंकि मेरे पांच भाई हैं। और ये पूरी संसार की जनता भी उसके लिए कहा कि जो अनभिज्ञ हैं, जो प्रभु यीशु के विषय में नहीं जानते कैसे सच्चाई से रहना है, और उन्हें अगर नहीं मानते तो उन्हें भी ऐसी जगह आना है जहां वो है।
आज परमेश्वर का वचन हमें सिखाता हम किसी अंधों के बहकावे में ना आए। क्या एक अंधा दूसरे अंधे को मार्ग दिखा सकता है? नहीं, वो तो अपने आप में डूबी रहा है। झूठा व्यक्ति वो तो अपने जीवन को नष्ट कर रहा है, दूसरे जीवन को नष्ट ना करे। परमेश्वर का वचन ये सिखाता कि हमें प्रभु यीशु पे विश्वास करना है और अटल विश्वास, वो हमारी दृढ़ चट्टान है। प्रभु यीशु आपको बहुत आशीष दे जो आप उसकी संगति में यहाँ बैठे हैं, परमेश्वर के वचन पे विश्वास करते हैं और आपका उद्धार प्रभु यीशु ने ज़रूर किया है और प्रभु यीशु अपने वचन पर आशीष दे। जय यीशु।
जय यीशु। यीशु दरबार के आज के कार्यक्रम के द्वारा प्रभु ने आपको आशीष दी होगी और टीवी स्क्रीन पर जो नंबर फ्लैश किए जा रहे हैं, आप इस नंबरों पर फ़ोन करके अपने लिए प्रार्थना करा सकते हैं और प्रभु यीशु मसीह आपको आशीष और बरकत दे। जय यीशु।
प्रभु मुझे ले चल, प्रभु मुझे ले चल सतगुरु पास, सतगुरु में है आनंद का वास। प्रभु मुझे ले चल सतगुरु पास, सतगुरु में है आनंद का वास। आ, ओ,।